तो ये जो ट्रेंड है इसके ऊपर अगर आपको एक परफेक्ट रील बनाना होगा तो सबसे पहले यहाँ पर आपको खुद के कोई भी नौ फोटो मतलब नाइन फोटोज रेडी करके रख देने हैं। नाइन फोटोज रेडी हो जाने के बाद यहाँ पर आपको खुद की कोई भी एक रैंडम सी वीडियो रिकॉर्ड करके ले लेनी है, या फिर आप कोई भी रेडीमेड वीडियो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। लेकिन उस जो भी वीडियो आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे उसका जो ड्यूरेशन रहेगा वो मिनिमम सिक्स सेकेंड का होना चाहिए। तो एक वीडियो और नौ फोटोज़ रेडी हो जाने के बाद आपको प्ले स्टोर पर जाके एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिसका नाम है वी एन एप्लीकेशन, जो स्क्रीन के ऊपर मैं अभी आपको शो कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो ये जो एप्लीकेशन है इसका नाम वी एन एप्लीकेशन है। तो ये आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो जाने के बाद इसे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके मोबाइल पे शो हो जाएगा। अभी स्क्रीन के राइट हैंड साइड पे नीचे आपको एक प्लस का ऑप्शन आ जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अभी सबसे पहले आपने जो भी वीडियो सिक्स सेकेंड की यहाँ पर रिकॉर्ड करके रखे होगे उस वीडियो को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। इसके बाद ऊपर आपको एक फोटोज़ का ऑप्शन दिखेगा, तो इस फोटो वाले ऑप्शन के ऊपर आपको चले जाना है। फोटोज़ वाले ऑप्शन के ऊपर जाके आपको आपकी टोटल नाइन फोटोज़ को सिलेक्ट कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से आपको फोटोज़ को यहाँ पर आ, सिलेक्ट कर लेना है। तो टोटल नाइन फोटोज़ को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। नाइन फोटोज सिलेक्ट हो जाने के बाद स्क्रीन के राइट हैंड साइड पे नीचे आपको एक ब्लू कलर का फॉरवर्ड एरो आ जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके मोबाइल पे शो हो जाएगा। अभी स्क्रीन के ऊपर सेंटर में आपको एक ओरिजिनल का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर एक नाइन is to sixteen का फ्रेम रेशो दिखेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद ऊपर जो नाइन is to sixteen लिखा हुआ है उसके ऊपर क्लिक करना है। अभी स्क्रीन के लेफ्ट हैंड साइड पे आप नीचे देख सकते हो आपको एक ऑडियो का ऑप्शन दिखेगा, तो इस ऑडियो के जो स्पीकर का ऑप्शन है उसके ऊपर आपको एक बार टैप करना है। तो यहाँ पर आपका जो भी वीडियो आपने ऐड किया है उसका जो बैकग्राउंड ऑडियो रहेगा वो यहाँ पर म्यूट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो टैप टू ऐड म्यूजिक का ऑप्शन है, तो इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, म्यूजिक वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर अभी My music के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर अभी आपको जो म्यूजिक लाइब्रेरी का ऑप्शन दिखेगा उसके ऊपर क्लिक करना है। इससे पहले जो ट्रेंड है इसके लिए एक बैकग्राउंड ऑडियो लगेगा, तो बैकग्राउंड ऑडियो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, और उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आपको उस टेलीग्राम चैनल पर जाके इस ऑडियो को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड हो जाने के बाद यहाँ पर आके आपको इसे सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट करने के लिए आपको ऑडियो इस तरीके से स्क्रॉल करना है और जो भी ऑडियो रहेगा उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल अभी यहाँ पर कोई भी ऑडियो रहेगा तो उस ऑडियो को सिलेक्ट करने के लिए आप देख सकते हो ऑडियो के सामने आपको एक यूज़ का ऑप्शन दिखेगा, तो इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑडियो सिलेक्ट हो जाएगा। अभी नीचे आपको एक बीट्स का ऑप्शन आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर अभी आपको टोटल नाइन बीट्स ऐड करनी है। तो बीट कैसे ऐड करते हो वो भी आपको बता देता हूँ।
तो आप देख सकते हो जहाँ पर मैं अभी स्क्रीन के ऊपर टच कर रहा हूँ ये ब्लू कलर का ऑडियो का बार है और जैसे इसे मैं मूव करूँगा तो लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पर टाइम जो है वो बढ़ते जाएगा। तो यहाँ पर अभी आपको मैं कुछ टाइम के स्लॉट बताऊंगा, उस टाइम के स्लॉट पे जाकर आपको बीट ऐड करनी है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट बीट है उसका टाइम है फाइव पॉइंट फाइव सेवन। तो यहाँ पर फाइव पॉइंट फाइव सेवन आने तक आपको इसे मूव करना हो, जिस पॉइंट पे फाइव पॉइंट फाइव सेवन आ जाएगा उस पॉइंट पे आके आपको रुक जाना है। फॉर एग्जाम्पल अभी आप देख सकते हो यहाँ पर आने के बाद, इस पॉइंट पे आने के बाद यहाँ पर फाइव पॉइंट फाइव सेवन आ चुका है। तो यहाँ पर आपको नीचे एक रेड कलर का सर्कल दिखेगा जिसके अंदर एक फ्लैग का आइकॉन बना हुआ है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जो यहाँ पर फर्स्ट बीट जो है वो ऐड हो जाएगी। तो सिमिलरली बाकी के बचे हुए आठ बीट भी आपको ऐसे ऐड करनी है। बचे हुए आठ बीट का जो टाइम ड्यूरेशन है स्क्रीन के ऊपर मैं आपको शो कर दूंगा, उस हिसाब से आपको सारी बीट्स को यहाँ पर ऐड करके लेना है। सारी बीट्स ऐड हो जाने के बाद ऑडियो के बारे में कुछ इस तरीके से आपको नाइन नंबर शो हो जाएंगे। इसके बाद स्क्रीन के राइट हैंड साइड पे नीचे एक सिंगल टिक मार्क आ जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर से एक सिंगल टिक मार्क आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ब्लू कलर का जो बार है, ऑडियो का बार है, इसके अंदर छोटे छोटे वर्टिकल लाइन शो हो रही है। तो सबसे पहले आप कोई भी फोटो को जैसे जूम करते हो वैसे इस तरीके से दो उंगलियों की मदद से यहाँ पर आपको इसे थोड़ा सा जूम करके ले लेना है। अभी आपको हर एक ऑडियो के बार के ऊपर इस तरीके से जो वर्टिकल लाइन शो हो रही है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और उसी पॉइंट पर नीचे आप अपने जो वीडियो और फोटो जो भी रहेगा उसे आपको सिलेक्ट करना है और नीचे आपको स्प्लिट का ऑप्शन आ जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर वीडियो के दो हिस्से हो जाएंगे। तो राइट हैंड साइड का जो बचा हुआ हिस्सा है इसे सिलेक्ट करके यहाँ पर डिलीट करना है। सिमिलरली आपको फोटोज के साथ भी ऐसे ही करना है। अगर स्प्लिट का ऑप्शन ना आए तो आपको इसे इस तरीके से ड्रैग करके ले लेना है। तो कुछ इस तरीके से आपको हर एक फोटो और वीडियो के साथ करके ले लेना है। तो सारे फोटोज को अरेंज हो जाने के बाद लास्ट वाले फोटो के लिए आपको करना है कि आपको ऑडियो का बाद जिस पॉइंट पे एंड हो रहा है उस पॉइंट तक लास्ट वाले फोटो को इस तरीके से ड्रैग करके ले लेना है। इतना हो जाने के बाद आपको वीडियो के स्टार्टिंग पर आना है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर हर एक फोटो और वीडियो के बीच में आपको एक प्लस का आइकॉन दिखेगा। तो फर्स्ट वाले प्लस वाले आइकॉन के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक जूम का ऑप्शन दिखेगा। तो इस जूम वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। तो फर्स्ट आपको एक बार टैप करना है और इसे नीचे एक सिंगल टिक मार के उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर सेकंड प्लस वाले आइकॉन पे जाके फिर से आपको जूम वाले बटन के ऊपर दो बार टैप करना है। तो यहाँ पर जो स्क्वायर है वो छोटा हो जाएगा। तो फिर नीचे आपको सिंगल टिक मार के उसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक बार बड़ा वाला स्क्वायर, एक बार छोटा वाला स्क्वायर, ऐसे आपको अल्टरनेटिवली यहाँ पर सिलेक्ट करते चले जाना है। तो ये इफेक्ट आपको सारे जो प्लस आइकॉन है उसके ऊपर आपको दे देना है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर सारे प्लस वाले आइकॉन के ऊपर मैंने इफेक्ट अप्लाई हो चुका है। अभी आपको वीडियो के एकदम स्टार्टिंग पर आना है। स्टार्टिंग पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपको एक यहाँ पर एक ओवरले ऐड करना है। तो ओवरले ऐड करने का जो पॉइंट है वो है जीरो पॉइंट फाइव। तो आपको ऑडियो के बाद मतलब इस वीडियो को इस तरीके से आगे करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको टाइम दिखेगा। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव जिस पॉइंट पे आ जाएगा उस पॉइंट पे आके आपको रुक जाना है। फॉर एग्जाम्पल अभी आप देख सकते हो यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव आ चुका है। तो इसके बाद नीचे आपको एक tap to add sticker P I P का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। ऑडियो और वीडियो, फोटो और वीडियो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको वीडियो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर अभी आपको एक ओवरले ऐड करना है। तो ओवरले आपको मैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ से आपको इसे डाउनलोड कर लेना है।
तो ये जो आप देख सकते हो ये वाला जो ओवरले इसे आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो इस ओवरले को यहाँ पर आपको आ, कुछ इस तरीके से जैसे मैंने बताया इस तरीके से आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद इसे आपको आ, कुछ इस तरीके से थोड़ा सा जूम करके स्क्रीन के आ, नीचे वाले हिस्से में कुछ इस तरीके से इस पॉइंट पर रख देना है। अभी आपको करना क्या है, थोड़ा सा आगे चले जाना है और यहाँ पर जो ओवरले का एंड पॉइंट है वो फोर पॉइंट नाइन नाइन पे आना चाहिए। तो फोर पॉइंट नाइन नाइन जिस पॉइंट पे आ जाएगा उस पॉइंट पे आके आपको रुक जाना है। और अभी आप देख सकते हैं ये ओवरले का जो नीचे ब्लू कलर का जो बार आ चुका है इसे आपको सिलेक्ट करना है और इस पॉइंट पे इसे स्प्लिट कर देना है। तो राइट हैंड साइड का जो बचा हुआ हिस्सा है इसे सिलेक्ट करके डिलीट कर देना है। इसके बाद इस ओवरले के ऑप्शन को बार को सिलेक्ट करना है। नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, इसे राइट साइड में स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन आ जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। और यहाँ पर एक स्क्रीन का ऑप्शन आ जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करके नीचे एक सिंगल टिक मार्क दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक करना है। इतना हो जाने के बाद आपको वीडियो को थोड़ा सा आगे करना है और यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट जीरो वन जहाँ पर आ जाएगा उस पॉइंट पे आपको चले जाना है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिक्स पॉइंट जीरो वन के अलावा यहाँ पर आपको जो फर्स्ट बीट आपको ऊपर ऑडियो के बारे में दिख रहा है उस पॉइंट पे आपको चले जाना है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर आपको फिर से जो थर्ड वाला जो लाइन दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक, सेकंड वाला जो टी प्लस वाला जो लाइन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। टेक्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है ऐड हेडिंग उसके ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आपको एफ एफ का एक ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर चल जाना है और यहाँ पर आपको एक फॉन्ट सिलेक्ट करना है। तो फॉन्ट मैं आपको शो कर रहा हूँ, ये वाला फॉन्ट आपको यहाँ पर सिलेक्ट करके ले लेना है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको ये वाला फॉन्ट शो हो जाएगा, तो इस फॉन्ट को आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको तो यहाँ पर अभी आपको कीबोर्ड वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर अभी आपको एक स्पेलिंग टाइप करना है D I L B A R A. इसके बाद आपको इमोजी वाले ऑप्शन पे जाके जो बटरफ्लाई वाला इमोजी इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद इसको आप फॉन्ट को कोई भी कलर दे सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं येलो कलर दे दूंगा और इसे आपको यहाँ पर एक टिक मार्क टिक मार्क दिखेगा उसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद इस फॉन्ट को आपको वीडियो के नीचे वाले साइड में कुछ इस तरीके से यहाँ पर रख देना है और जो टेक्स्ट का जो यहाँ पर लाइन आपको शो हो रहा है उसे आपको वीडियो के एंड पॉइंट तक इस तरीके से ड्रैग करके लेना है। इसके बाद लास्ट में आपको जो एकदम लास्ट वाला जो फोटो आपने यहाँ पर ऐड किया उस फोटो के बार को इस तरीके से सिलेक्ट करना है। स्क्रीन के नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, सारे ऑप्शन को राइट साइड में स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक जूम का ऑप्शन दिखेगा, तो इस जूम वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर एक जूम आउट का ऑप्शन दिखेगा, इसे आपको सिलेक्ट करके नीचे जो सिंगल टिक मार्क शो हो रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है। बस इतना हो जाने के बाद अगर आप इस वीडियो को यहाँ पर प्ले करके देखोगे तो ये परफेक्ट आपका एक ट्रेंडिंग जो रील है वो यहाँ पर रेडी हो जाएगा। इसके बाद इस रील को अगर आपको आपके मोबाइल के गैलरी में सेव करना है तो स्क्रीन के राइट हैंड साइड पे ऊपर आपको एक अपवर्ड एरो दिखेगा, उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे आपको एक्सपोर्ट जो भी आपको जैसे जिस रिजोल्यूशन में आपको इसे एक्सपोर्ट करना है उसे सिलेक्ट करके नीचे एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इस एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो वीडियो है ये एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट हो जाने के बाद नीचे आपको एक सेव टू एल्बम का ऑप्शन आ जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो बनाया वीडियो आपके मोबाइल के गैलरी में सेव हो जाएगा। इसके बाद इसे आप एज अ रील इंस्टाग्राम के रील सेक्शन पे अपलोड कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो ट्रेंडिंग रील इसे आप बना सकते हो। तो अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।